हेलो फ्रेंड्स, मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे मखमली पनीर। बहुत ही टेस्टी बनता है, बिल्कुल हटके रेसिपी है, तो एक बार ज़रूर ट्राई करें और रेसिपी को पूरा देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने थोड़ा सा पनीर लिया है, इसको हम कटिंग करके मिक्सी के जार में डाल लेंगे। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ में मैंने 10 से 15 काजू के दाने लिए हैं, वो डाल दिए हैं। एक कटोरी हमने दूध की डाली है, इसको अब अच्छे से बीट कर लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल मखमल की तरह हमारी जो ग्रेवी है रेडी हो चुकी है। तो चलिए हम एक पैन लेंगे। पैन में हमने वन टेबलस्पून हमने देसी घी डाला है और साथ में हमने 20 ग्राम के करीब हमने मक्खन डाला है। इसको अच्छे से पिघलने देंगे। इसके बाद हमने इसमें हाफ़ टी स्पून इसमें हल्दी डाली है और हाफ़ टी स्पून ही इसमें देगी मिर्च डालेंगे, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। अच्छे से मिक्स करेंगे। इसके बाद हमने 200 ग्राम पनीर लिया है, उसको क्यूब्स में कट कर लिया है। अब हम इसमें पनीर डाल देंगे। पनीर को हम सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए इसमें पकाएंगे। हमने सिर्फ इसका कलर देना है पनीर पे, ज़्यादा पनीर को फ्राई नहीं करना। तो बस हमें इतना ही चाहिए। अब हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए, हमने प्लेट में निकाल लिया है। इसके बाद हम इसी ऑयल में दो तेज पत्ता डालेंगे, तीन छोटी इलायची हैं, दालचीनी है, इसको थोड़ा पकाएंगे। वन टीस्पून हम इसमें जीरा डालेंगे। इसके बाद हमने बहुत ही बारीक चॉपिंग की है लहसुन, अदरक और हरी मिर्च की। अब हम इसको पकाएंगे जब तक कि इसका कच्चापन दूर नहीं होता। अगर आपको रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करें। लहसुन अदरक भुन चुका है। अब हमने दो प्याज लिए हैं मीडियम साइज़ के, उनको भी हमने बारीक चॉप कर लिया है। अब हम इसको भी पका लेंगे। ये देखिए, हमारे प्याज भी पक चुके हैं। अब स्पाइसेस डालते हैं। हमने हाफ टी स्पून हल्दी डाली है। इसमें देगी मिर्च डालेंगे, काली मिर्ची पाउडर डाल देंगे, किचन किंग मसाला और गरम मसाला डाल देंगे। अब स्पाइसेस अपने टेस्ट के हिसाब से ही डालें। अब हम इसको दो मिनट के लिए पका लेंगे। इसके बाद हमने जो पेस्ट रेडी किया था पनीर, काजू और मिल्क का, ये देखिए इसमें अब हम डाल देंगे। अब हम इसको थोड़ा अच्छे से मिक्स करेंगे। कटोरी को धो के हम वही पानी थोड़ा सा डाल देंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे और मीडियम गैस पे हम इसको चलाते हुए पकाएंगे। हमने स्टॉप नहीं करना क्योंकि जो बहुत बार होता है जो काजू है वो नीचे लगना शुरू हो जाता है। अब हम मसाले को ऑयल के छुटने तक पकाएंगे। हमारा मसाला है वो काफ़ी हद तक रेडी हो चुका है। अब हम इसमें मेथी पाउडर, मेथी डाल देंगे, कस्तूरी मेथी। अच्छे से मिक्स करेंगे। मसाला हमारा देखिए बिल्कुल रेडी है, पूरा घूम रहा है। अब हम ग्रेवी के लिए इसमें जितनी ग्रेवी आपको चाहिए उसके लिए उतना ही पानी डालें। मैंने एक गिलास पानी डाला है। अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के मिक्स करने के बाद इसको अब हम ढक के इसको अच्छे से बॉयल आने देंगे। दो से तीन मिनट लगेंगे। दो से तीन मिनट के बाद अब हम इसको चेक कर लेते हैं। देखिए बहुत ही अच्छा सा बॉयल आ चुका है। अब हम इसमें पनीर डाल देंगे और जो ग्रेवी है बिल्कुल मखमली क्रीमी बनी है, बहुत ही मज़ेदार बनी है और बहुत अच्छा फ्लेवर आ रहा है इसमें से। आप इसको चपाती के साथ, राइस के साथ सर्व कर सकते हो। पनीर डालने के बाद हम इसको ढक के दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे। अब हम चेक करते हैं, दो से तीन मिनट हो चुके हैं। तो हमारा जो मखमली पनीर है वो रेडी है। अब हम इसके लिए एक तड़का बनाएंगे। एक छोटे पैन में हमने मक्खन डाला है, थोड़ा सा मक्खन को पिघलने देंगे। उसके बाद हमने चार से पाँच तुरी लहसुन की ली है, उसको ब्रीक कटिंग कर लिया है। इसको अब हम थोड़ा सा पका लेंगे, बहुत ब्राउन नहीं करेंगे, हल्का ब्राउन होने पे गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। जी देखिए, अब हम इसमें देगी मिर्च डालेंगे, इसे कलर बहुत अच्छा आएगा। थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसको चम्मच की सहायता से सब्जी के ऊपर डालेंगे। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। आप ये तड़का बिल्कुल मिस ना करें, इससे बिल्कुल डिफरेंट फ्लेवर आएगा। आप इसको इसको एक बार ज़रूर बना के देखें। तो अब हम इसको सर्व करते हैं। उम्मीद है आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी। आप इसको चपाती, नान या राइस के साथ सर्व करें। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करें। तो मिलते हैं एक और।